Hello everyone, welcome to physics math. आज हम लोग डिस्कस करेंगे motion in plane का प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ क्वेश्चन नीट एग्जाम का। तो ये पार्ट वन है और इसका पूरा सीरीज आगे आने वाला है, पार्ट टू जो भी होगा, और पूरा टॉपिक का फिजिक्स का बेहतरीन तरीके से। तो आप लोग अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे के वीडियो के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का पहला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर पूछा है नीट में, Identify the vector quantity among the following. इसमें कौन सा वेक्टर क्वांटिटी है? डिस्टेंस, हीट, एनर्जी और एंगुलर मोमेंटम। तो आप लोगों को पता होगा एंगुलर मोमेंटम वेक्टर होता है और ये सब स्केलर होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, six vector A through F have magnitudes and directions indicated in the figure, which of the following statements is true. तो चार स्टेटमेंट हम लोग को दिया हुआ है, देखिए सब में एफ है और इधर वेक्टर डिफरेंट है। तो B plus C equal to F, क्या ये करेक्ट होगा? ये हम लोग को चेक करना है। तो B plus C, B नीचे है और सी इधर है और एफ देखिए अपोजिट है, ऐसे है, तो ये करेक्ट होगा? ये करेक्ट नहीं होगा, क्योंकि बी प्लस सी जो एफ होगा वो एफ हो जाएगा इधर इस डायरेक्शन में, तो इस ये ऑप्शन वन करेक्ट नहीं है, ये रॉन्ग हो जाएगा। सिमिलरली आप डी और सी किसी को भी चेक कर सकते हैं। डी प्लस सी, देखिए डी और सी किधर गया, डी है ऊपर और सी है इधर, तो हम लोग इसको पैरेलल शिफ्ट कर सकते हैं वेक्टर को। तो डी प्लस सी जो होगा इसका रिजल्टेंट इधर होना चाहिए एफ, बट एफ इधर है, तो ये भी फॉल्स हो गया, ये तो फॉल्स था। देन नेक्स्ट हम लोग देखते हैं D plus E equal to F, D इधर है और ई इधर है, अपोजिट डायरेक्शन में। डी प्लस ई एफ हो सकता है, इसका पैरेलल है ये, तो ये करेक्ट हो जाएगा। एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं, ये दोनों रॉन्ग मिल चुका है हम लोग को। B plus E equal to F, तो बी नीचे की तरफ है, ई इधर है, बी इधर है और ई इधर है, तो एफ इसका आ जाएगा इधर। ये ये ई वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, एफ वेक्टर इधर आएगा जो कि नहीं है। एफ क्या है, इस तरह से है, जो कि डी और ई का समी पॉसिबल है। हम लोग ई को पैरेलल यहाँ शिफ्ट किए और डी ऊपर की तरफ है, तो ये एफ इधर पॉसिबल है, जो देख रहे हैं इधर इस डायरेक्शन में है। पैरेलल शिफ्ट करेंगे तो ये दोनों सेम हो जाएगा, तो ऑप्शन सी ही करेक्ट है, डी भी इसका रॉन्ग हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a unit vector represented by 0.5 i cap minus 0.8 j cap plus c k cap, then the value of c is. ये यूनिट वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड वन हम लोग करेंगे, तो वेक्टर गिवन है, इसका मैग्नीट्यूड कैसे लिखते हैं, कोएफिशिएंट का स्क्वायर, Zero point five plus zero point eight, square minus में है तो प्लस हो जाएगा आगे, प्लस सी स्क्वायर, इसका वैल्यू हो जाएगा वन। अब इसको स्क्वायरिंग कर देते हैं बोथ साइड, ये हो जाएगा zero point two five plus zero point six four plus C square equal to one. तो ये सी स्क्वायर का वैल्यू आ गया one minus zero point two five plus zero point six four. तो सी स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा वन माइनस ये हो जाएगा कितना, जीरो पॉइंट नाइन वन। तो सी स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं इसका वैल्यू कितना होगा। ये नाइन होगा, ये एट्टी नाइन होगा ये। तो C square equal to zero point one one, one minus zero point eight nine कितना होगा, जीरो पॉइंट वन वन होगा। तो यहाँ से आपको सी का वैल्यू मिल जाएगा square root of zero point one one, जो कि ऑप्शन बी में है, तो ये बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the magnitude of sum of two vectors is equal to the magnitude of difference of two vectors, the angle between these vectors is what? तो मैग्नीट्यूड ऑफ सम, ये सम का मैग्नीट्यूड इक्वल है दोनों वेक्टर के डिफरेंस का मैग्नीट्यूड का। हम लोग एज्यूम कर लिए वेक्टर ए और वेक्टर बी है दोनों वेक्टर, तो अब हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं स्क्वायर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta, और इधर आ जाएगा A square plus B square minus two A B cos theta. Squaring both side करेंगे, A square plus B square plus two A B cos theta, इधर आ जाएगा A square plus B square minus two A B cos theta. तो ये सब कैंसिल हो गया, तो basically four A B cos theta zero आ गया। तो यहाँ से हम लोग को मिला cos theta equal to zero, तो यहाँ से हम लोग बोलेंगे थीटा का वैल्यू हो जाएगा पाई बाई टू।
means 90 degree. Pi by two मतलब 90 डिग्री, पाई होता है 180 डिग्री, ये आप लोगों को पता होगा। और अगर इसमें प्रॉब्लम है बेसिक में तो नीचे कमेंट करना है वीडियो में, हम बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक कैलकुलस जो बेसिक मैथ होता है उसका भी एक वीडियो बनाएंगे और आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। बोल रहा है the vectors A and B are such that A plus B magnitude equal to A minus B magnitude, the angle between two vectors is. तो जस्ट अभी हम लोग यही क्वेश्चन तो किए थे, तो इसका वैल्यू कितना आ गया था 90 डिग्री। सेम क्वेश्चन वो रिपीट किया गया है और ये देखिए कितना बार पूछा है एग्जाम में। देन अगला क्वेश्चन है if A plus B magnitude equal to magnitude of A plus magnitude of B then angle between A and B is क्या है। तो चलिए हम लोग इसको लिख लेते हैं। ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड है इधर equal to A magnitude plus B magnitude, तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे, यहाँ पर A square plus B square plus two A B cos theta equal to A plus B. Magnitude of A simply A हो जाएगा, स्क्वायरिंग कर लेते हैं बोथ साइड, ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B cos theta, इधर भी स्क्वायरिंग करने से आ जाएगा A square plus B square plus two A B. अब देखिए कैंसिल जो होगा उसको हम लोग कैंसिल कर लेंगे, A square B square cancel हो गया, तो two A B cos theta equal to two A B, तो यहाँ से कॉस थीटा का वैल्यू आ जाएगा वन। सो हम लोग यहाँ से क्या बोल सकते हैं, थीटा हो जाएगा जीरो डिग्री, कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है, इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the magnitude of vector A B and C are three four and five unit respectively, if A plus B equal to C the angle between A and B क्या होगा। तो देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है, हम लोग ए प्लस बी को ऐसे लिख सकते हैं क्या, ये गिवन भी है A plus B equal to C. हम लोग बहुत सारे मैग्नीट्यूड ले लेते हैं, ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड इक्वल टू सी का मैग्नीट्यूड, तो इधर हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं फॉर्मूला से वेक्टर का, A square plus B square plus two A B cos theta equal to C का मैग् सी का मैग्नीट्यूड सी होगा। स्क्वायरिंग कर लेते हैं, A square plus B square plus two A B cos theta equal to C square. तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए का वैल्यू थ्री है, थ्री का स्क्वायर हम लोग पुट कर लेते हैं ए बी सी का वैल्यू, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का square plus two into three into four into cos theta equal to C square, मतलब फाइव स्क्वायर। तो ये nine plus sixteen twenty five इधर हो जाएगा, प्लस इसको हम लोग लिख सकते हैं twenty four cos theta equal to twenty five. तो ये सॉल्व हो गया, कितना आ जाएगा value, twenty four cos theta इधर कैंसिल हो गया, जीरो हो गया। So cos theta zero, so theta हम लोग का कितना हो जाएगा ninety degree, that is pi by two radian. तो पाई बाई टू रेडियन में आ जाएगा, ऑप्शन भी रेडियन में दिया हुआ है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये 1988 में पूछा था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the X and Y coordinate of the particle at any time are X दे दिया है five T minus two T square and Y equal to ten T respectively, where x and y are in meters and t in second. The acceleration of particle at t equal to 2 second is क्या होगा। तो हम लोग को x और y दोनों पोजीशन दिया है, लिख लेते हैं पहले इसको x equal to five t minus two t square और यहाँ पर y equal to हम लोग को दिया हुआ है कितना टेन टी। तो हम लोग को दोनों मिलेगा वेलोसिटी x कंपोनेंट और y कंपोनेंट भी। तो हम लोग को वेलोसिटी का x कंपोनेंट हो जाएगा d x by d t और ये हो जाएगा फाइव माइनस फोर टी। तो we x हम लोग का आ गया यहाँ से फाइव माइनस फोर टी। अब देखिए हम लोग यहाँ पर से वी वाई को क्या बोलेंगे, D Y by D T, ये टेन हो जाएगा। अब हम लोग को इसका एक्सेलरेशन ए वाई क्या हो जाएगा, D of V Y by D T, constant है वी वाई, डेरिवेटिव जीरो। अब ए एक्स फाइंड करने के लिए हम लोग यहाँ पर से क्या करेंगे, वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट का डेरिवेटिव ले लेंगे, तो ये फाइव का डेरिवेटिव जीरो, ये माइनस फोर आ गया, ए एक्स माइनस फोर और ए वाई आ गया हम लोग का जीरो। तो हम लोग का नेट एक्सेलरेशन जो हो जाएगा ए, वो क्या होता है, A X I cap plus A Y J cap. तो ये हम लोग यहाँ से लिख लेंगे क्या, ए एक्स का वैल्यू है minus four I cap plus A Y तो जीरो है, जीरो जे कैप। तो हम लोग का एक्सेलरेशन आ गया माइनस फोर आई कैप। तो इसका क्या मतलब है, मैग्नीट्यूड इसका हम लोग फोर बोल सकते हैं या यहाँ पर बोल सकते हैं माइनस फोर भी डायरेक्शन देख करके, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the position vector of a particle R as a function of time is given by, दे दिया है R equal to four sine two pi T I cap plus four cos two pi T J cap, where R is in meter, T is in second, and I cap and J cap denotes unit vector along x and y direction respectively. Which one of the following statement is wrong for the motion of particle? तो रॉन्ग स्टेटमेंट क्या होगा, तो चलिए हम लोग को पहले आर जो दे दिया है उसको लिख लेते हैं, four sine two pi T I cap plus four cos two pi T J cap. तो वेलोसिटी हो जाएगा यहाँ पर से D R by D T, position का डेरिवेटिव वेलोसिटी होता है, तो वेलोसिटी हो जाएगा D R by D T, और इसका डेरिवेटिव कितना हो जाएगा यहाँ पर हम लोग साइन का डेरिवेटिव कॉस आएगा, यहाँ टू पाई आ जाएगा, तो यहाँ पर eight pi cos two pi T I cap, और यहाँ पर कॉस का derivative minus sine, minus sine minus eight pi sine two pi T J cap. तो इसका मैग्नीट्यूड अगर हम लोग वेलोसिटी का बताएंगे यहाँ से, तो यहाँ पर से इसका स्क्वायर कर लेंगे दोनों कोफिशिएंट का, तो देखिए सिक्सटी फोर पाई स्क्वायर तो इधर साइड हो जाएगा सिक्सटी फोर पाई स्क्वायर, और यहाँ से cos square two pi T plus sine square two pi T. तो cos square theta plus sine square theta one होता है, तो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी यहाँ पर से सिक्सटी फोर पाई स्क्वायर का जो स्क्वायर रूट है वो हो जाएगा एट पाई मीटर पर सेकेंड। ये करेक्ट है।
तो ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। Path of the particle is a circle of radius 4 metre, बिल्कुल सही है। ये एक्स है और ये वाई है, तो ये सर्किल ही होता है। देखिए एक्स का वैल्यू इतना लेना है, वाई का इतना, एक्स का वैल्यू ये है और ये है वाई का वैल्यू। तो x square plus y square अगर हम लोग करते हैं हो जाता है कितना, फोर स्क्वायर तो sixteen sine square two pi t plus sixteen cos square two pi t. तो ये हो जाएगा x square plus y square, ये sine square plus cos square bracket में वन आएगा तो ये कॉमन लेकर के सिक्सटीन आएगा। तो ये हम लोग का फॉर्म आ गया x square plus y square equal to a square के फॉर्म में, x square plus y square equal to a square के फॉर्म में। ए स्क्वायर कितना हो गया यहाँ से सिक्सटीन, तो ए का वैल्यू हो जाएगा फोर, जो सर्किल का रेडियस होता है। तो पाथ ऑफ द पार्टिकल जो हो जाएगा सर्किल हो जाएगा, बिकॉज इक्वेशन सर्किल का है ये, ये भी सही है। Acceleration of the particle is along minus r, वो भी सही है, बिकॉज सर्कुलर मोशन होता है तो रेडियस वेक्टर के अपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होता है, मीन्स टुवर्ड्स सेंटर। तो इसका मोशन जो हो जाएगा वो सर, सर, इसका एक्सेलरेशन जो हो जाएगा वो सर्किल के सेंटर के तरफ हो जाएगा, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जिसको बोलते हैं। Magnitude of acceleration of acceleration vector जो हो जाएगा वो वी स्क्वायर बाय आर हो जाएगा, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन में यहाँ पर देखिए magnitude of acceleration vector is v square by r, ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है सर्कुलर मोशन के लिए। आगे हम लोग बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिलहाल motion in plane का ही टॉपिक है ये, सर्कुलर मोशन आगे आएगा जस्ट। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है v square by r, v is the velocity of particle, v is the velocity of particle, velocity का मैग्नीट्यूड हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर। तो v is the velocity of particle, इसको स्पीड बोलना चाहिए। वैसे ये भी करेक्ट है क्योंकि मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी लेंगे हम लोग यहाँ पर। तो कहने का क्या मतलब कि इसमें सारा ऑप्शन करेक्ट है, कोई गलत नहीं है। और एक्चुअली जब क्वेश्चन आप देखेंगे तो यहाँ पर पाई नहीं था, यहाँ पर एट था, तो ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो ऑप्शन ए ही इसका गलत हो सकता है। बट अगर यहाँ पर इस तरह से दे दिया है तो सारा ऑप्शन करेक्ट है, इस क्वेश्चन में ग्रेस मार्किंग मिल सकता है। ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन इस तरह था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a particle is moving such that its position coordinate x, y are 2 meter, 3 meter at time t equal to 0, 6 meter, 7 meter at time t equal to 2, 13 meter, 14 meter at t equal to 5. Average velocity vector from t equal to 0 to equal to 5 क्या होगा? तो वेलोसिटी का एवरेज वैल्यू क्या होता है, delta r by delta t.
ये हम लोग को पता है। टाइम इंटरवल ऐसे ले लेते हैं हम लोग delta R by delta T. तो टाइम टू से फाइव, जीरो से फाइव देखना है, तो जीरो पर पार्टिकल का पोजीशन था कितना, टू थ्री, तो टी इक्वल टू जीरो पर हम लोग लिख लेते हैं यहाँ से आर इनिशियल बोल देंगे उसको, आर इनिशियल वो two I cap plus three J cap, T equal to five, ये टी इक्वल टू जीरो का है, अब टी इक्वल टू फाइव का आर फाइनल हो जाएगा। टी इक्वल टू फाइव का क्या है, thirteen fourteen, thirteen I cap plus fourteen J cap, तो डेल्टा आर हम लोग का कितना आ जाएगा, R final minus R initial, तो इलेवन आई कैप, दोनों का डिफरेंस ले लेंगे हम लोग। डेल्टा आर क्या होता है, R F minus R I, लिख दे रहे हैं यहाँ से R final minus R initial, तो ये हो जाएगा eleven I cap plus eleven J cap. ऐसे टाइम इंटरवल इसका डेल्टा टी जो है हम लोग को कितना मिलेगा, जीरो से फाइव का इंटरवल फाइव सेकेंड हो गया, इसमें पुट कर लेंगे, एवरेज वेलोसिटी हम लोग को मिल जाएगा यहाँ से। डेल्टा आर हम लोग का है eleven I cap plus eleven J cap divide by time interval है फाइव, तो ये सॉल्व होकर के आ गया eleven by five I cap plus J cap. तो ये एवरेज वेलोसिटी हो गया जो कि ऑप्शन डी में है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हुआ। ये हम लोग का पार्ट वन था और आगे बहुत सारा पार्ट आने वाला है, तो आप लोग को पूरा सीरीज मिलने वाला है नीट का, इवन जेई और जेई का भी हम पूरा मैथ फिजिक्स सब का सॉल्यूशन यहाँ पर लाने वाले हैं, और वो भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से, आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे आपको इस तरह के आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। तो देखते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.